हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने YouTube channel Searchadda24 में। दोस्तों, Apprenticeship Portal पे एक और नया अपडेट जारी हुआ है। क्या है अपडेट, उसी अपडेट के ऊपर हम बात करने वाले हैं। उससे पहले आपको एक और बात बताना है। आप सभी ने AITT 111 बैच का एग्ज़ाम दिया था और आप सभी का एक डाउट है कि जो AITT 111 बैच का जो एग्ज़ाम हुआ था उसका Result कब तक आने की संभावना है। तो दोस्तों, मेरे सोर्सेज के अकॉर्डिंग जो मुझे पता चली है, तो जो आपका Result है वो मे बी फरवरी में आए, ठीक है। फरवरी में फर्स्ट वीक में इतना आने की संभावना नहीं है, फरवरी में लास्ट वीक में ही आएगा। तो थोड़ा आपको वेट करना पड़ेगा अभी, और फरवरी लास्ट वीक या फिर मार्च के फर्स्ट वीक तक आपका Result 100% आ जाना चाहिए, इसमें कोई भी डिले नहीं होना चाहिए। अगर कोरोना केसेस इंक्रीज़ नहीं हुए और लॉकडाउन नहीं लगा कहीं भी, तो जो ये Result है फरवरी लास्ट तक या मार्च के फर्स्ट वीक में आ जाएगा। यही अभी तक तो पता चला है और जितना मैंने इन्फॉर्मेशन कलेक्ट किया है उसके अकॉर्डिंग यही पता चल रही है बात कि फरवरी लास्ट तक आपका Result आ जाना चाहिए। अगर आजकल Apprentice Portal आप ओपन करोगे तो सामने ही आपको दिख जाएगा recent changes in apprentice portal. तो क्या चेंजेस हुए Apprenticeship Portal पे, क्या आपका जो AITT का एग्ज़ाम हुआ है उस पर कुछ इफेक्ट होगा? तो मैं आपको सबसे पहले बता दूं, कोई भी इफेक्ट नहीं होगा, ना ही कोई Result पे दिक्कत होने वाली है, ठीक है। ये कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है, क्या चेंजेस होने वाले हैं उसी के ऊपर हम बात कर रहे हैं इस वीडियो के अंदर। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और Apprenticeship से रिलेटेड और भी अगर कोई इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए तो आप Telegram पर भी जुड़ सकते हो और नीचे कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हो आप मुझे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अगर यहाँ पर सबसे पहले देखा जाए तो यहाँ पर कुछ एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में बताया गया है कि अगर जैसे कि अब क्या होता है कि जो हम लोग apprentice करते हैं तो वहाँ पर आपने देखा होगा कि कई apprentice जो होती हैं ट्वेल्थ बेसिस पे आती हैं, आईटीआई बेसिस पे आती हैं, ग्रेजुएट, ग्रेजुएट बेसिस पे आती हैं और पोस्ट ग्रेजुएट बेसिस पे आती हैं। तो वही है, अगर यहाँ पे उन्होंने बोला है कि जो कमिस शेफ, जैसे कि उन्होंने बताया है कि कमिस शेफ करके अगर आप पोस्ट आती है Apprenticeship की, तो वहाँ पर आपको होटल मैनेजमेंट का कोर्स चाहिए होता है, ठीक है। तो स्पेसिफिक अगर जिस ट्रेड से भी आता है, मैंने यहाँ पर ट्रेड की ही बात की गई है कि जिस सब्जेक्ट से आपका ट्रेड से आता है Apprenticeship वैकेंसी आती है, तो उसका एक सब्जेक्ट आपका पास होना चाहिए, या आपसे ग्रेजुएट किए हुए हो या फिर पोस्ट ग्रेजुएट किए हो, तो आपका बेसिक क्वालिफिकेशन तो होना ही चाहिए। यहाँ पर ये बात कही गई है। बाकी अगर हम नीचे जाएंगे तो यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन दी गया है, तो ये आपके लिए नहीं है, ये एसएससी के लिए है, तो ये यहाँ पर कोई ध्यान मत दीजिएगा आप लोग। एक इंपॉर्टेंट अपडेट है यहाँ पर, उसी के ऊपर हम बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर एक और अपडेट बताया गया कि simplification in the NAPS, ठीक है, गाइडलाइन। तो NAPS जो गाइडलाइन है, तो यहाँ पर कुछ लेटर हेड दिया गया है, यहाँ पर कुछ लेटर है और अगर आप सर्च करोगे तो लेटर भी मिल जाएगा सर्च करके, बट यहाँ पे हमें कुछ ज़्यादा फोकस नहीं करना, इस पर ज़्यादा आपको ध्यान नहीं देना। सबसे मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है इस लेटर में एक ये है जो आपको सामने दिख रहा है, changes in contract termination request. ये इंपॉर्टेंट है, ये आप सभी के लिए ध्यान देने की जरूरत है इसमें। देखिए, इसमें ये बताया गया है कि जैसे क्या होता है कि apprentice आप कर रहे हो रेगुलर, ठीक है, किसी कंपनी एक्स वाई जेड से कर रहे हो और आपको क्या करना है कि एक्स वाई जेड कंपनी को हमें छोड़ना है और हम सोचते हैं कि किसी और कंपनी में ज्वाइन करें क्योंकि हमें कंपनी पसंद नहीं आ रही है, तो वहाँ पर हम लोग टर्मिनेट कर देते हैं कॉन्ट्रैक्ट उनका टर्मिनेट करके और हम दूसरे कंपनी में ज्वाइन करने के लिए रिक्वेस्ट डाल देते हैं। तो यहाँ पर इन्होंने सिंपली यही बताया गया है, अब आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर सिर्फ दो बार ही टर्मिनेट कर सकते हो, यहाँ पर सिर्फ दो बार ही मौका मिलेगा। यहाँ पर बताया गया कि सिर्फ ट्वाइस यानी दो बार ही मौका मिलने वाला है टर्मिनेट करने का और उससे ज़्यादा आप नहीं कर सकते हो। यहाँ पर दिक्कत पता है किन्हें होने वाली है, जो क्या करते हैं कि apprentice करते हुए अब बोलते हैं कि अब हमें apprentice नहीं करना, हमें दूसरी कंपनी में apprentice करना है। जैसे कि क्या होता है, कोई बच्चा एक्स वाई जेड में कंपनी में काम कर रहा होता है और वो सोचता है कि हम रेलवे में करें, क्योंकि आप रेलवे में जानते हो कि रेलवे में बेनिफिट्स मिलती हैं, ठीक है, बीस परसेंट कोटा मिलता है। तब वो क्या करता है कि हमें इसमें टर्मिनेट करके फिर रेलवे में जाके ज्वाइन कर लेता है। तो ये तो ठीक है, ठीक है, एक बार तो कर सकता है, बट यहाँ पर इन्होंने बोला है कि अगर आप दो तीन बार कर लेते हो ये चीज़ें प्रोसेस, तो आप नहीं कर पाओगे ये सब चीज़ें, ठीक है। यानी आप सिर्फ दो बार ही कर सकते हो टर्मिनेट अपने लेटर को। कॉन्ट्रैक्ट लेटर जो आपका जनरेट होता है apprentice प्रोफाइल के अंदर, वो सिर्फ दो बार ही कैंसिल हो सकता है, टर्मिनेट हो सकता है, तीसरी बार नहीं होगा। तो यही इंपॉर्टेंट एक अपडेट बताई गई है इसमें कि जो आपका कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेशन का रिक्वेस्ट जो होगा वो आप सिर्फ दो बार ही भेज सकते हो, बार बार आप नहीं भेज सकते हो। अगर दो बार में हो जाता आपका तो ठीक है, अगर तीसरी बार आप नहीं भेज सकते हो तो दो बार ही करना है, आपको ध्यान में रख के रखना है। आप अगर आप नए बच्चे हो और apprentice करने की सोच रहे हो तो आप देख लेना कि जो टर्मिनेट का ऑप्शन है सिर्फ दो बार दिया गया है, तो आप ध्यान से कीजिएगा, ध्यान से चुनिएगा जिसको भी apprentice जिस कंपनी से भी आप करना चाहते हो तो ध्यान से चुनिएगा और एक ही बार चुनिएगा। यहाँ पर सिंपली बता दिया गया है कि जो कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेशन का रिक्वेस्ट है आप सिर्फ दो बार ही डाल सकते हो। तो दोस्तों यही एक अपडेट थी जो आपका apprentice पोर्टल में आई हुई है, इंपॉर्टेंट अपडेट है ये। बाकी अपडेट के ऊपर आपको ध्यान देने की जरूरत नहीं है। तो सबसे इंपॉर्टेंट तो यही है टर्मिनेशन वाला रिक्वेस्ट का। बाकी अगर Result की बात करें तो मैंने आपको बता दिया फरवरी लास्ट वीक में आ सकता है। फिलहाल यही अपडेट है जो apprentice पोर्टल पे थी। और apprenticeship से रिलेटेड अगर आपको कोई और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।